तो आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल junior guide पे। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्लास ट्वेल्थ का जो मॉडल सेट रिलीज़ किया गया है jac बोर्ड के द्वारा, उसका solution. ठीक है, तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए हम लोग देखते हैं ग्रुप ये देखेंगे। ठीक है, तो चलिए ग्रुप ये हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो आपका एमसीक्यू प्रश्न होगा, बहुवैकल्पिक प्रश्न, जो एक नंबर वाले क्वेश्चन है, टिक लगाने वाले आपका आएगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, पहला क्वेश्चन है कि मोहनजोदाड़ो का उत्खनन किया था, किसने किया था वो पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन में से आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आर डी बनर्जी। ठीक है, फिर चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं हम लोग। दो में दिया हुआ कि हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए, तो हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन में से आपका हो जाएगा कालीबंगा से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। फिर है यहाँ पे कि महाजनपद, महाजनपद कितने थे, तो महाजनपद कितने थे ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन में से आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी या चार, जो सोलह। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर तीन देखें। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन फोर है कि सांची स्थित है, सांची स्थित है कहाँ पे स्थित है ये पूछा जा रहा है। तो ये कहाँ पे स्थित है, भोपाल के निकट। ठीक है, और फिर क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे कि क्वेश्चन नंबर पाँच कि धम की भाषा क्या थी, धम की भाषा क्या थी, तो धम की भाषा क्या थी, प्राकृत। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो होगा आपका। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर छः हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन छः है कि तक्षशिला, या यहाँ पे लिख दिया तक्ष शिक्षा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था, तो ये कहाँ पे स्थित था कि तक्षशिला विश्वविद्यालय पाकिस्तान में स्थित था। फिर है यहाँ पे कि धर्म महामात्र की नियुक्ति किसने की, तो धर्म महामात्र की नियुक्ति जो किया है वो अशोक, ठीक है, अशोक ने किए थे। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट हम लोग देखते हैं कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे, तो मौर्य वंश के संस्थापक ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोग देखते हैं कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, तो महात्मा बुद्ध का जन्म जो हुआ था वो हुआ था लुबी लुम्बिनी में से। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर दस हम लोग देखते हैं कि चीनी यात्री चीनी यात्री फाहियान भारत कब आया या किस काल में आया था? तो यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें से आपका हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, गुप्त काल में आया था। ठीक है, इसी तरह से नयनार संत पूजा करते थे, तो नयनार संत जो है वो शिव का पूजा किया करते थे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन ग्यारह बारह की ओर हम लोग बढ़ते हैं। बारह में दिया हुआ है कि बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो यहाँ पे दिया हुआ है कबीर, तो इस ऑप्शन में से आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कबीर का जो उपदेश है वो संग्रहित संग्रहित किया गया है। इसी तरह से मीराबाई के गुरु कौन थे? तो मीराबाई के गुरु जो है दिया हुआ तेरा रैदास, ठीक है, रैदास जी थे। फिर क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चौदह में दिया हुआ है कि अकबर के वित्त मंत्री कौन थे? तो अकबर के वित्त मंत्री कौन थे? तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, ठीक है, टोडरमल, ये उसके वित्त मंत्री थे। फिर यहाँ पे दिया हुआ क्वेश्चन पंद्रह कि जजिया कर किस लिए लिए लिया जाता था? तो जजिया कर जो है वो लिया जाता था जिमियों से। किसके, किससे लिया जाता था? जिमियों से लिया जाता था। ऑप्शन नंबर वन होगा, जिमियों से लिया जाता। अकबर की राजधानी कहाँ थी? तो अकबर की राजधानी यहाँ पे दिया हुआ है तो ये लाहौर, ठीक है, पहले लाहौर था, उसके बाद क्या हुआ कि मृत्यु से पहले वो अपना राजधानी आगरा ले आए थे, तो आगरा का ऑप्शन दिया नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाहौर था। ठीक है, इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन में हुआ था। संथाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? क्वेश्चन नंबर अठारह है कि संथाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो संथाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता सिद्धू कान्हू थे। ठीक है, ये दोनों ब्रदर्स थे। फिर यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर उन्नीस की अठारह सौ सत्तावन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह शुरू हुआ था वो मेरठ से हुआ था। ठीक है, फिर बिहार के जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो बिहार के जगदीशपुर में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था उसमें से कुंवर सिंह ने नेतृत्व किए थे। ये क्वेश्चन नंबर बीस था। क्वेश्चन नंबर इक्कीस हम लोग देखते हैं कि धन प्रवाह का सिद्धांत, धन प्रवाह का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे, इसमें से आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, दादा भाई नौरोजी ने इसने ये प्रतिपादित किया था। भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में रेलवे की जो शुरुआत हुई थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था रेलवे की शुरुआत। और यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर तेईस कि तेईस में दिया हुआ है कि रोलेट एक्ट या रोलेट कानून जो है किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये जो पारित हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था। ठीक है, महात्मा गांधी जो क्वेश्चन नंबर चौबीस है देखिएगा, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन, इस ऑप्शन में से आपका हो जाएगा Gopal Krishna Gokhale, option number third तीन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन पच्चीस है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया। तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब वापस लिया? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बाईस में वापस ले लिया था। ठीक है, फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो स्वराज पार्टी के संस्थापक दिया हुआ है पंडित जवाहरलाल नेहरू ऑप्शन। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास। तो इसमें से क्या हो जाएगा आपका कि ये दोनों संस्थापक कहलाते हैं, मोतीलाल नेहरू या सी आर दास। ठीक है, अगर ये दोनों दिया हुआ है तो इसमें से आप ये दोनों होगा, या अगर कहीं एक इसमें से दिया हुआ है तो सी आर दास ही। ठीक है, या इसमें से आपका आंसर जो होने वाला है इसका, ये आंसर हो जाएगा आपका फोर, बी एंड सी, मतलब दो और दो एंड तीन, ये दोनों होने वाला है। ठीक है, ये दोनों होगा। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे सत्ताईस, भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ था? तो ये जो प्रारंभ हुआ वो ऑप्शन दिया हुआ इसमें से, इस ऑप्शन में से आपका हो जाएगा उन्नीस सौ बयालीस में। ठीक है, कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। चलिए क्वेश्चन अट्ठाईस देखते हैं कि भारत की संविधान का पिता किसे कहा जाता है। ठीक है, भारत की संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो भारत के संविधान का पिता जो है वो इसमें से दिया हुआ है ऑप्शन, इसमें से आपका हो जाएगा बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जी को। ठीक है, फिर चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। उनतीस में दिया हुआ है कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था। तो ये सभी को पता ही होगा महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था। तो ये क्या है कि आपका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद चलिए लास्ट क्वेश्चन जो है हम लोग देखेंगे इसमें ग्रुप ए का। तो ये है कि ग्रुप ए में कि भारतीय संविधान की स्थिति को और किस वर्ष लागू किया गया था। तो भारतीय संविधान जो लागू किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। ठीक है, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस को उन्नीस सौ पचास को लागू किया किया गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका दो हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हम लोगों ने इसमें क्वेश्चन तीस क्वेश्चन का solution हम लोगों ने देख लिया। ठीक है, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे ग्रुप बी एंड सी। ठीक है, ग्रुप बी और सी देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं पे रोकते हैं, तब तक आपसे हम अलविदा लेते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपसे अलविदा लेते हैं। जय हिंद।